वुशु एसोसिएशन ऑफ इंडिया के तत्वाधान में दिनांक 26 जुलाई से 31 तक केपीआर इंस्टीट्यूट अरसूर कोयम्बटूर तमिलनाडु में twenty third junior national wushu championship 2024 आयोजित की गई। जूनियर राष्ट्रीय वुशु प्रतियोगिता का समापन मुख्य अतिथि police superintendent Coimbatore, KPR institute के संचालक एवं भारतीय वुशु संघ के सीईओ श्री सुहैल अहमद के द्वारा किया गया। तमिलनाडु वुशु एसोसिएशन द्वारा व वुशु एसोसिएशन ऑफ इंडिया के सहयोग से आयोजित इस प्रतियोगिता में 33 इकाइयों के 1200 खिलाड़ी और अधिकारी शामिल हुए थे। इस स्पर्धा में आर्मी बॉयज दल और भारतीय खेल प्राधिकरण सहित समस्त 28 प्रदेशों एवं केंद्र शासित प्रदेशों जैसे दिल्ली, आंध्र प्रदेश, गोवा, गुजरात, हरियाणा, कर्नाटक, केरल, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, राजस्थान, सिक्किम, तमिलनाडु, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, चंडीगढ़, दादर नगर हवेली, दमन और दीव, जम्मू एवं कश्मीर, लद्दाख, लक्षद्वीप आदि टीमों ने भाग लिया, जिसमें से दिल्ली टीम में शामिल मुकुल खत्री ने 70 किलोग्राम यूथ में कांस्य पदक प्राप्त किया और वहीं निखिल खत्री ने भी ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया। Bhavishya shad fitness centre ने बच्चों का भव्य स्वागत किया और साथ ही बच्चों और कोच प्रमोद साद को सभी ने बधाई दी। पदक जीतने पर खिलाड़ियों के घर पर खुशी का माहौल है। ब्रॉन्ज मेडल जीतकर देश और दिल्ली का नाम गर्व से ऊंचा करने पर हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं। आपको बता दें कि वुशु एक लोकप्रिय खेल है जिसकी जड़ें चीन में पाई जाती है। भारत के वुशु एसोसिएशन ने इसे एक ऐसे गेम के रूप में वर्णित किया है जो लड़ाई की गतिविधियों के साथ आंतरिक और बाहरी दोनों अभ्यासों पर ध्यान देता है। Association of India, International Wushu Federation, Wushu Federation of Asia, दक्षिण एशियाई Wushu Federation, Youth Affairs and Sports, मानव संसाधन विकास मंत्रालय सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए जनता की आवाज़।
इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर पहली बार जनता की आवाज न्यूज चैनल को देख रहे हैं तो चैनल को SUBSCRIBE भी करें और घंटी जरूर बजाएं, चैनल की भी और सरकार की भी। आज की नेशनल मीडिया के मुकाबले में जनता का साथ दीजिए और उसकी ताकत बनिए, जनता की आवाज बनिए और हो सके तो इसके लिए चैनल को ज्वाइन भी करें।